के गरीबों को लूट कर नोकरी के बदले जमीन लिखवाई है कान खोल के सुन लो उनका भी जेल जाने का काउंडाउन शुरू हो चुका है ये जैसे ही ये हेलिकॉप्टर में चक्कर मारने का समय उनका पुरा होगा जेल का रास्ता पहे हो जाएगा बिहार को लूटने वालों को एंडिये सरकार छोड़ेगी नहीं और ये एंडिये की गारंटी है मोदी की भी गारंटी है बाई और बेहनों ये इंडिये गड़बंदन वाले अपने राजनितिक स्वार्थ के लिए कुछ भी कर सकते हैं ये लोग बिहार और बिहारियों के अफमान के खिलाब आवाज तक उठाते नहीं हैं कॉंग्रेस के पंजाब के नेता ने बिहार से वहाँ काम करने गए वहाँ महनत करके इमानदारी से जीवन जीने वारे हमारे बिहारी मद्दूर भाई बेहनों का घोर अपमान किया बद्दे शब्दों में अपमान किया कहां अब हम उन्हें बिहारियों को पंजाब में गर नहीं देंगे कॉंग्रेस के मिनिस्टर ने का है कॉंग्रेस के शाही परिवार ने इसके विशय में मुपे ताला लगा दिया है क्या कभी कॉंग्रेस के साही परिवार ने बिहारियों के इतने बड़े अपमान के लिए बिहारियों से माफी मांगी क्या और यह इनको लालतेन लेकर के मुझरा करने वाली जमात है वेभी बिहारियों का अपमान हो रहा है और कॉंग्रेस के चरण चुम्रे कॉंग्रेस के खिलाब एक शर्द बोलने को त्यार नहीं है कॉंग्रेस का जवाब मांगने को त्यार नहीं है और जेडी में हिम्मत नहीं कि बिहारियों के अपमान पर वो कॉंग्रेस को एक शब्द भी बोल पाए साथियों इंडी गटबंदन के एक साथ ही डीम के के नेता ने है बिहारियों के लिए बद्दी बद्दी गालियां बोली तेलंगना में कॉंग्रेस के मुक्यमंत्री ने बिहारियों को भला बुरा कहा पस्चिम बंगार के मुक्यमंत्री आए दिन बिहारियों को गालिया देती है लेकिन आरजेडी और कॉंग्रेस के नेताओं ने उनके मुँ से इन लोगों को उनके खिलाब एक सब्जब बोलने की हिम्मत नहीं है इन लोगों को आपके स्वाभिमान की चिन्ता नहीं है इनको बिहार के गवरों की चिन्ता नहीं है इनको बिहार के फोनहार नवजवानों के प्रतिष्ठा की चिन्ता नहीं है इनको सिर्फ और सरफ अपने भोट बेंग की चिन्ता है उनको सिरफ आपके वोर्ट छिनना है उसके लिए भाती भाती की भाषा का उप्योग करते हैं इनके लिए बिहारियों का सम्मान कोई माइने नहीं रखता साथियों मैं हमारे जो फर्स्ट टाइम वोटर है जो पहले बार